जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यदि आपका सब्जेक्ट Geography है और आपका टारगेट है JRF क्वालिफाई करना, आपने टारगेट ले रखा है कि भाई जून 2023 में जो यूजीसी नेट JRF का एग्जाम होने वाला है, इसमें हमें बहुत गजब के मार्क्स के साथ Geography से JRF क्वालिफाई करना है, तो ये वीडियो आपके बहुत काम का होने वाला है। बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना प्यारे साथियों। लगभग 10 से 12 मिनट का ये वीडियो होगा, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो सबसे पहले मैं अपने बारे में बता देता हूं प्यारे साथियों, मेरा नाम अजय शर्मा है। मैं Geography से लगातार तीन बार JRF क्वालिफाई हूं। पिछले दो साल से मैं इसी चैनल के ऊपर नेट के फर्स्ट पेपर और Geography का पेड बैच चला रहा हूं। दिसंबर 2022 वाला यूजीसी नेट का एग्जाम जो फरवरी 2023 में हुआ था, उसके लिए भी हमारे यहाँ पर Geography का और नेट के फर्स्ट पेपर का पेड बैच चला था। ये आपके सामने जो रिजल्ट देख रहा है, ये Geography के बैच का ही रिजल्ट है प्यारे साथियों। बैच में हमारे टोटल 424 कैंडिडेट थे, जिसमें से 30 कैंडिडेटों का JRF क्वालिफाई हुआ था। और हमारे बैच के टॉपर्स की स्कोर की बात की जाए प्यारे साथियों, तो बैच में Geography में 200 में से हाईएस्ट स्कोर करने वाले राम पुरोहित और कोमल थे, जिनके 200 में से एक सौ अट्ठावन नंबर आए थे। और यदि हम ओवरऑल बात करें तो प्यारे साथियों 75% प्लस का स्कोर करने वाले कैंडिडेटों की संख्या 10 थी और 70% प्लस का स्कोर करने वाले कैंडिडेटों की संख्या 30 थी। तो आज मैं यहां पर बात करने वाला हूं कि अब जून 2023 में जो यूजीसी नेट का एग्जाम होने वाला है, इसमें हम किस तरीके से पढ़ें, हम किस रणनीति को फॉलो करें कि हमारा भी बहुत गजब के मार्क्स के साथ, बहुत गजब के स्कोर के साथ हमारा भी JRF हो जाए। प्यारे साथियों, मैं सबसे पहले आपको एक छोटी सी बात बता देता हूं। देखो, दिन रात मेहनत करने से ही एग्जाम क्वालिफाई नहीं होता। आपके बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे जो दिन रात पढ़ते रहते हैं, लेकिन उनका बहुत गजब का स्कोर नहीं होता। वहीं दूसरी साइड आपके एक दो दोस्त ऐसे भी होंगे जो बहुत कम पढ़ते हैं, लेकिन उनका स्कोर बहुत गजब का होता है। बस ये सारा खेल है रणनीति का। यदि आपकी रणनीति बहुत अच्छी है, आपकी प्लानिंग बहुत अच्छी है, आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, तो आप कम समय में पढ़कर भी बहुत गजब का स्कोर कर सकते हो। और यदि आपकी प्लानिंग, आपकी रणनीति और आपका कंटेंट ठीक नहीं है, तो चाहे फिर आप दो साल तक पढ़ते रहो, फिर भी आप बहुत गजब का स्कोर नहीं कर सकते। प्यारे साथियों, युद्ध केवल और केवल वही जीतता है जिसकी प्लानिंग, रणनीति बहुत अच्छी होती है। तो यहां पर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि जून 2023 में जो यूजीसी नेट का एग्जाम होने वाला है, इसमें हम Geography से JRF कैसे क्वालिफाई करें। प्यारे साथियों, आपका टारगेट केवल और केवल JRF ही होना चाहिए। नेट से कोई मतलब नहीं है भाई, नेट क्वालिफाई करके क्या कर लोगे, कोई मतलब नहीं है। टारगेट केवल JRF होना चाहिए। 13 से 22 जून के बीच में एग्जाम होने वाला है। Geography का जो एग्जाम है वो ऑलमोस्ट बिल्कुल लास्ट टाइम में होता है। तो यहां पर हम मान के चल रहे हैं कि 20 जून के आसपास हमारा Geography का एग्जाम होगा और ज्यादातर चांस है प्यारे साथियों, जो एग्जाम है 4 से 5 दिन आगे पोस्टपोन भी हो सकता है। जो 13 से 22 जून के बीच में एग्जाम डेट फिक्स की गई है, ये 4 से 5 दिन आगे भी जा सकती है। लेकिन हम यहां पर टारगेट लेके चल रहे हैं कि भाई एग्जाम 20 जून को होगा Geography का, और अब हमें 20 जून के अकॉर्डिंग रणनीति बनानी है, 20 जून के अकॉर्डिंग हमें टारगेट लेना है। प्यारे साथियों, जून 2023 में जो यूजीसी नेट का एग्जाम होने वाला है, इसके लिए हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है। 35 दिन के टारगेट के साथ ये क्रैश कोर्स शुरू हुआ है और इसका टारगेट है Geography में 70 प्लस क्वेश्चन ठीक करना। और यदि आपके Geography में 70 प्लस क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं और यदि फर्स्ट पेपर में भी आपके 35 प्लस क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं तो ऑलमोस्ट चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करें आपका जेआरएफ हो ही जाएगा, 100% हो ही जाएगा। तो यहां पर हम बात करते हैं पूरी रणनीति के बारे में। प्यारे साथियों, यहां पर मैंने Geography को कंप्लीट, Geography का जो सिलेबस है उसको 18 यूनिटों में बांट रखा है। अब 18 यूनिटों को मैंने टोटल दो सेशन में बांट रखा है। सेशन फर्स्ट जिसमें मैंने शामिल कर रखा है population geography, settlement geography, economic geography, agriculture geography, industrial trade transport geography, regional planning, social culture geography, political geography, thought, cartography और जियोटेक्निकल, स्टैटिकल और ईवीएस। ईवीएस के पोर्शन को आप फर्स्ट पेपर में भी पढ़ लेंगे, इसलिए हम इसको यहां शामिल नहीं करते। उसके बाद हम सेशन सेकंड की बात करें तो इसमें प्यारे साथियों जियोमॉर्फोलॉजी, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी और इंडिया Geography, इस तरीके से मैंने इन चार यूनिटों को सेशन सेकंड में बांट रखा है। यदि 2019 से पहले की हम बात करें तो प्यारे साथियों 2019 से पहले सेशन सेकंड से लगभग 60 से 70% पेपर बनता था। जो लोग इस वाले पोर्शन को पढ़ लेते थे उनका बहुत अच्छे मार्क्स के साथ जेआरएफ हो जाता था। और जो सेशन फर्स्ट है इससे लगभग 25 से 30% पेपर बनता था। लेकिन आजकल सीन बदल गया। सेशन फर्स्ट से आजकल लगभग 60 से 65% पेपर बनता है और जो सेशन सेकंड है इससे मात्र 25 से 30% पेपर बनता है। तो अब आप समझ गए होंगे सबसे पहली रणनीति। यदि कोई कैंडिडेट इस वाले पोर्शन पर बहुत जबरदस्त तरीके से मेहनत कर रहा है तो भाई वो कितना ही पढ़ ले, चाहे वो 5 साल तक पढ़ ले, उसका नेट भी क्वालिफाई नहीं होने वाला। और यदि कोई कैंडिडेट सेशन फर्स्ट पर इस वाले पोर्शन पर मेहनत कर रहा है, इसको बहुत गजब से पढ़ रहा है, तो उसका जेआरएफ कोई रोकने वाला ही नहीं है। और ये वाला ही पोर्शन है प्यारे साथियों जो आपको भीड़ से अलग करने वाला है, जो आपको एक बहुत ही स्मार्ट तरीके से जेआरएफ क्वालिफाई करवाने वाला है, बिल्कुल कम समय में बहुत गजब के स्कोर के साथ। तो अब मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं प्यारे साथियों रणनीति कि अब हमें किस तरीके से क्या तैयारी करनी चाहिए जिससे कि हम मात्र 35 से 40 दिन में तैयारी करके Geography में बहुत गजब के स्कोर के साथ जेआरएफ क्वालिफाई कर लें। तो प्यारे साथियों ये जो यूनिट है इनके मैंने कंप्लीट नोट्स तैयार कर रखे हैं ऑलरेडी, बहुत ही स्मार्ट वे से मैंने नोट्स तैयार किए हैं। जो मेरे नोट्स हैं उसमें मैंने ऑथेंटिक बुक यूनिट वाइज, एनसीईआरटी, इसके अलावा 5 अलग टीचर हैं। 5 टीचरों में कौन-कौन से हैं? अभिषेक झा सर हैं, इसके अलावा श्री राम खांगर सर हैं, इसके अलावा पाथ फाइंडर वाले सर हैं, इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों सीतांशु सर हैं और इसके अलावा बीबी सर हैं। ऑथेंटिक बुक है और एनसीईआरटी बुक है। इन सभी को मिलाकर मैंने बहुत ही बेस्ट वाले नोट्स तैयार कर रखे हैं जिनसे मैं फिलहाल भी पढ़ा रहा हूं। बाकी मेरी आगे प्लानिंग चल रही है, मैं टोटल 13 टीचरों के, ये 5, इनके अलावा 8 और टीचर हैं, इन सभी के नोट्सों को मिलाकर मैं और भी बेस्ट वाले नोट्स तैयार कर रहा हूं, लेकिन वो काम फिलहाल प्रोसेसिंग में। फिलहाल में ये जो नोट्स तैयार हैं ये 5 टीचर्स, एनसीईआरटी बुक और ऑथेंटिक बुकों को मिलाकर तैयार किए हुए स्मार्ट नोट्स हैं, ठीक है। और ये मैं यूनिट वाइज तरीके से तैयार कर रखा हूं, जैसे इंडस्ट्रियल Geography के अलग से हैं, रीजनल प्लानिंग के अलग से हैं, सोशल कल्चर के अलग से हैं, पॉलिटिकल के अलग से हैं, थॉट के अलग से हैं, इस तरीके से यूनिट वाइज हैं। अब हमें क्या करना है, ये वाला जो सेशन फर्स्ट है ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। यहां से लगभग 60 से 65 क्वेश्चन आते हैं। हमारे पास बहुत लंबा समय नहीं है कि हम इनको सभी को बहुत डिटेल से, बहुत डीपली तरीके से पढ़ सकें। हमारे पास लिमिटेड समय है।
ये वाला जो पोर्शन है इसे हमें 12 दिन में कंप्लीट करना है, ठीक है। स्टार्टिंग सबसे पहले हमें शुरुआत यहीं से करनी है। सबसे पहले हमें इसी सेशन को कंप्लीट करना है, सेशन फर्स्ट को हमें कंप्लीट करना है और इस सेशन फर्स्ट को हमें 12 दिन में बिल्कुल फिनिश करना है। आपको टारगेट लेना है कि हमें पर डे एक यूनिट कंप्लीट करनी है। Population geography per day, settlement geography को एक दिन में, इकोनॉमिक Geography को एक दिन में। और यदि आप रेगुलर 8 घंटे Geography पढ़ते हो तो आप 100% बिल्कुल आसानी से पर डे एक यूनिट कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन हम यहां पर टोटल 12 दिन का टारगेट ले रहे हैं। 12 दिन में आपको सेशन फर्स्ट को कंप्लीट करना है। यदि आप 12 दिन में सेशन फर्स्ट को सही ढंग से पढ़ लेते हो तो मतलब आप 60 से 65 नंबर वाला जो कंटेंट वो तैयार कर लेते हो। हमें यहां पर जो ये 60 से 65 क्वेश्चन आने वाले हैं इसमें से हमें यहां पर मात्र 45 से 50 क्वेश्चन ठीक करने हैं। तो 60-65 क्वेश्चनों में से 45 से 50 क्वेश्चन ठीक करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बिल्कुल आराम से हम 45 से 50 क्वेश्चन ठीक कर सकते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें इस सेशन फर्स्ट को पढ़ना है और सेशन फर्स्ट से 60 से 65 क्वेश्चन आने वाले हैं जिनमें से हमें 45 से 50 क्वेश्चन ठीक करने हैं। और मैं इनका बिल्कुल यूनिट वाइज तरीके से बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में कंप्लीट कंटेंट तैयार कर रखा हूं। आपको हर यूनिट का बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में कंटेंट मिलने वाला है, वीडियोज मिलने वाले हैं। किस तरीके से मिलेंगे, जैसे हम सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं, सोशल कल्चर Geography का एग्जांपल ले लेते हैं। सबसे पहले आपको सोशल कल्चर Geography के ज्योग्राफर मिलेंगे, फिर उसके जितने भी मॉडल है वो मिलेंगे, फिर सोशल कल्चर Geography का अदर सिलेबस है वो मिलेगा, और लास्ट में आपको सोशल कल्चर Geography के जितने भी ज्योग्राफर वगैरह हैं वो सारी चीजें मिलेंगी। तो बिल्कुल इस तरीके से सिस्टमेटिक वे में आपको यूनिट वाइज कंटेंट मिलने वाला है। तो आप बिल्कुल आसानी से यदि 8 घंटा पर डे पढ़ते हो Geography, पढ़ाई टाइम बोल रहा हूं मैं, तो पर डे के अकॉर्डिंग एक यूनिट तैयार कर सकते हो। 12 दिन में आप सेशन फर्स्ट को बिल्कुल आसानी से तैयार कर सकते हो। और प्यारे साथियों, यदि आपका सेशन फर्स्ट तैयार हो जाता है तो समझो आप भीड़ से अलग हो चुके हो, आप JRF के पास पहुंच चुके हो। इसमें एक यूनिट है स्टैटिकल Geography. स्टैटिकल Geography यदि आपका मैथ सही है तो आप इसको पढ़ो, यदि आपका मैथ कमजोर है तो आप इसको छोड़ दो। ईवीएस या फर्स्ट पेपर में पढ़ लोगे, इसलिए आप इसको भी यहीं पर छोड़ दो। आप 12 दिन तक लगातार सेशन फर्स्ट को पढ़ लिया, उसके बाद प्यारे साथियों आपको आना है इन 4 यूनिटों पर। अब देखो ये जो 4 यूनिट है यहां से 25 से 30 क्वेश्चन आते हैं। यहां ये वाला जो पोर्शन है ये सभी का तैयार होता है। जितने कैंडिडेट एग्जाम देने बैठेंगे उनमें से लगभग 80% कैंडिडेट होंगे जिनका ये पोर्शन पढ़ा हुआ है, बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। सभी के सभी लोग यहां से बहुत अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चन ठीक करेंगे। और यदि आप यहां से क्वेश्चन गलत करते हो ना तो वो आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक होगी। यहां से हमें बिल्कुल भी क्वेश्चन गलत नहीं करना है, लेकिन हमें इस पोर्शन पर बहुत डीपली तरीके से फोकस भी नहीं करना है। यहां से लगभग 25 से 30 क्वेश्चन आएंगे, इनमें से हमें 15 से 20 क्वेश्चन ठीक करने जो बिल्कुल हम आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, जो मैं कंटेंट तैयार कर रखा हूं स्मार्ट कंटेंट, बहुत ही बेस्ट ऑथेंटिक बुकों से, एनसीईआरटी से, 5 टीचरों के नोट से मिलाकर यदि आप उसको पढ़ते हो तो आप आसानी से 25-30 क्वेश्चनों में से 15-20 क्वेश्चन आसानी से ठीक कर सकते हो, बिल्कुल नॉर्मली तरीके से ठीक कर सकते हो, ये बता रहा हूं मैं। बाकी जब इतना कंटेंट पांच टीचर्स, एनसीईआरटी बुक, ऑथेंटिक बुकों से मिलाकर बनाए हुए नोट्स हैं, तो मोस्टली कह सकते हैं गारंटी के साथ कि 90% पेपर है जो हमारे नोट्सों से ही आता है। एच 90% पेपर हमारे नोट्सों से ही आता है। लेकिन अब हमें 90% क्वेश्चन ठीक करने के टारगेट से तैयारी नहीं करनी, अब हमें तैयारी करनी है JRF क्वालिफाई करने के टारगेट से। अब हमें इनको किस तरीके से पढ़ना है, देखो जियोमॉर्फोलॉजी को यदि आप रेगुलर आठ घंटे पढ़ते हो दो दिन में कंप्लीट कर सकते हो। ओशिनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी को आप तीन दिन में आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। इंडिया Geography, भाई इंडिया Geography का जो पोर्शन है बहुत लेंथ ही है, आपको मैं एक पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊंगा इंडिया Geography की, उसमें लगभग अस्सी पेज हैं, ठीक है। उन अस्सी पेजों को आपको दो दिन में पढ़ना है। यदि इंडिया Geography के दस क्वेश्चन आते हैं ना, तो लगभग सात से आठ क्वेश्चन आपको उन अस्सी पेजों में से मिल जाएंगे। तो दो दिन में आपको उन अस्सी पेजों को पढ़ना है इंडिया Geography के, दो दिन में आपको जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ना है, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी को आपको तीन दिन में। टोटल कुल मिलाकर हम इसको आठ दिन का समय दे देते हैं। सेशन सेकंड को आपको आठ दिन का समय देना है, आठ दिन आपको सेशन सेकंड पढ़ना है। प्यारे साथियों, स्टार्टिंग के बारह दिन आपको सेशन फर्स्ट पढ़ना है, उसके बाद आठ दिन आपको सेशन सेकंड पढ़ना है। अब उसके बाद हम शुरुआत करते हैं रिवीजन की, ठीक है। अब आपके पास आपको ये सारा जो सीन है इकतीस मई तक कंप्लीट करने की कोशिश करनी है, ठीक है। मैं कल के अकॉर्डिंग बनाई हुई टाइम टेबल, यदि आप कल से शुरुआत करते हो तो इस तरीके से फॉलो करना है। यदि आप कल से शुरुआत करते हो तो इकतीस मई तक आपका एक बार कंप्लीट तरीके से सारा सिलेबस रिवाइज हो जाएगा। अब आपको रिवीजन शुरू करना है। रिवीजन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अब रिवीजन में देखो आपको एक चीज ध्यान रखनी है, यह भी एक बहुत स्मार्ट तरीका है पढ़ने का, मैं आपको बता देता हूं प्यारे साथियों। देखो आपको क्या करना है, जब आप फर्स्ट टाइम में पढ़ोगे, आप नोट्सों को पढ़ रहे हो, ये दस लाइन है, आप इनको पढ़ रहे हो, और दो लाइन ऐसी मिली जो आपको याद थी, जैसे ये लाइन आपको याद थी, इसके निशान लगा दो, इसके आगे हरे पेन से ए लिख दो। फिर ये लाइन याद है, इसके आगे हरे पेन से ए लिख दो। फिर ये लाइन याद है, इसके आगे हरे पेन से ए लिख दो। मतलब एक पेज में जो दस लाइन थी उनमें से तीन लाइन आपको याद है और आपने उन लाइनों के आगे ए लिख दिया, किससे, हरे पेन से। अब देखो प्यारे साथियों, जो चीजें आपको याद हैं उनको चाहे आप कितनी बार पढ़ो वो आपको याद ही रहने वाली हैं। तो जब आप सेकंड टाइम रिवीजन करोगे तो उस टाइम आपको उन लाइनों को नहीं पढ़ना है जिन लाइनों के आगे कैपिटल अक्षर में ए लिखा हुआ है। क्यों नहीं पढ़ना? क्योंकि ये लाइन थी जो आपके पहले रिवीजन में ही तैयार हो गई थी, पहले रिवीजन में ही याद हो गई। तो, तो इस तरीके से जब आप सेकंड टाइम रिवीजन करोगे ना तो आपके पास प्यारे साथियों कम कंटेंट बचेगा, बहुत सारी चीजें होंगी जिन जो आपको याद है और उनको आपने निशान लगाकर छोड़ दिया। तो इस तरीके से आपको पढ़ना है जिससे कि आप रिवीजन भी बहुत सही तरीके से कर पाओगे। अब आप सेकंड टाइम रिवीजन करोगे तो प्यारे साथियों जब आप सेकंड टाइम रिवीजन करोगे तो फिर बहुत सारी लाइनें याद हो जाएंगी। पहले टाइम में जो लाइनें याद हुई थी उनके आगे आपने हरे पेन से ए लिख दिया, सेकंड टाइम रिवीजन किया आपको ये लाइन याद हुई, आपने ब्लू पेन से ए लिख दिया या फिर आपने बी लिख दिया, ठीक है, ये लाइन याद हो गई इसके आगे बी लिख दिया, ये लाइन याद हो गई इसके आगे बी लिख दिया। मतलब जो लाइनें आपको सेकंड रिवीजन में याद हुई थी उनके आगे बी लिखा हुआ है, अब आप तीसरी बार जो रिवीजन करोगे उसमें प्यारे साथियों आपको ए को भी नहीं पढ़ना, बी को भी नहीं पढ़ना, इनके अलावा जो लाइनें बची हुई हैं केवल उन्हीं लाइनों को पढ़ना है। तो भाई 10 लाइनों में कितनी लाइन है? एक लाइन, दो लाइन, जिनको आपको तीसरे वाले रिवीजन में पढ़ना है। तो बिल्कुल बहुत ही स्पीड से आपका रिवीजन भी हो जाएगा और सारी चीजें याद भी हो जाएँगी। और प्यारे साथियों आपको भी पता होगा पेपर में कौन से क्वेश्चन आते हैं जो हमें नहीं आते, जो हमें याद नहीं है, और वो लाइन कौन सी है? ये वाली लाइन है। तो क्वेश्चन कहां से बनेगा प्यारे साथियों? इन दो लाइनों से बनेगा, क्योंकि ये आपको याद नहीं है। तो इस तरीके से निशान लगा लगा कर पढ़ना है, जिससे कि आपका रिवीजन भी बहुत तरीके से होता जाएगा, सारी चीजें भी आपको याद होती जाएंगी, ठीक है ना। तो अब रिवीजन करना है। सेशन फर्स्ट का आपको सात दिन में रिवीजन करना है, सेशन सेकंड का आपको पांच दिन में रिवीजन करना है, ठीक है। सेशन फर्स्ट का सात दिन में रिवीजन, सेशन सेकंड का पांच दिन में रिवीजन। ध्यान रखना प्यारे साथियों, इस तरीके से लाइन के आगे निशान लगा लगा कर पढ़ना है। जो लाइन याद होती जा रही है उसको निशान लगा दो, कैपिटल ए दे दो, आपके नाम का असर लगा दो, जैसे आपका नाम नीलम है तो एन लिख दो, आपका नाम पंकज है तो पी लिख दो, ठीक है। जब दोबारा रिवीजन करो तो जिन लाइनों के आगे एन पी जो भी अक्षर लिखा हुआ है उसको नहीं पढ़ना है, केवल उन्हीं लाइनों को पढ़ना है जिनके आगे कुछ नहीं लिखा हुआ, मतलब जो लाइनें आपको याद नहीं है, ठीक है। तो सेकंड वाले रिवीजन में आपको कौन सी लाइनों को पढ़ना है? जिन लाइनों के आगे कुछ नहीं लिखा हुआ, मतलब जो आपको याद नहीं है, ठीक है। तो फर्स्ट सेशन का आपको सात दिन में रिवीजन करना है, सेशन सेकंड का आपको पांच दिन में रिवीजन करना है। उसके बाद में आपको प्यारे साथियों प्रीवियस ईयर पेपर याद करने हैं। 2022 से उल्टा चलना है आपको। सबसे पहले 2022 का पेपर याद करना है, फिर 2021 का, फिर 2020 का, फिर ऐसे आपको 2017 की ओर चलना है। ध्यान रखना प्यारे साथियों, यहां पर आप जितने भी पेपर याद करो वो आपको 100% याद होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि 2022 से 2017 तक पढ़ लिया और उसमें इससे याद कुछ है ही नहीं, नहीं। चाहे आप पेपर पांच याद करो, लेकिन वो पांच के पांच पेपर आपको 100% याद होने चाहिए। यदि उन पांच पेपरों में से कोई क्वेश्चन पूछ ले तो आप उसे 100% बता दो। तो 2022 से उल्टी साइड चलना है और कोशिश करना है कि 2022 से 2017 तक के आप सभी पेपरों को बहुत अच्छे से याद कर लो। प्लस में करंट अफेयर का पोर्शन भी आपको तैयार करना है और ये सारा कंटेंट आपको तैयार करना है मात्र चार दिन में, ठीक है, जो बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि आपने डिस्क्रिप्टिव बहुत सारा कंटेंट पढ़ लिया, बहुत सारे क्वेश्चन यहीं से मिलेंगे आपको। आपने बहुत सारा कंटेंट पढ़ लिया, उसका रिवीजन कर लिया, तो आपको ज्यादातर क्वेश्चन आने लग जाएंगे। कुछ ही क्वेश्चन होंगे जो आपको याद नहीं होंगे, तो आपको प्रीवियस ईयर पेपर याद करने में कहीं दिक्कत आने वाली ही नहीं है प्यारे साथियों। तो आप आसानी से चार दिन में 2022 से 2017 तक के सभी पेपरों को याद कर सकते हो, ठीक है। यहां तक हो गया हमारा सीन। उसके बाद यदि पेपर 20 तारीख को होता है, 16 तारीख तक हो गया, यदि पेपर 20 तारीख तक होता है तो फिर हमारे पास टाइम बच गया। फिर आपको क्या करना है, सेशन फर्स्ट और सेशन सेकंड का आपको तीन दिन में रिवीजन करना है, 17, 18 और 19, तीन दिन में, ठीक है। और सेशन फर्स्ट सेशन सेकंड का आप तीन दिन में बिल्कुल आसानी से रिवीजन कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आपने निशान बना दिया। भाई पहले रिवीजन में सपोज that ये लाइन दोबारा बता देता हूं, पहले रिवीजन में आपको जो लाइनें याद हुई उनके आगे आपने ए लगा दिया, ठीक है। दूसरे रिवीजन में आपको जो लाइनें याद हुई उनके आगे आपने रेड पेन से बी लिख दिया।
ठीक है, तो भाई आपको कुछ लिमिटेड लाइन है जिनके आगे कुछ नहीं लिखा हुआ, केवल उन्हीं को याद करना है। तो बिल्कुल आसानी से आप सेशन फर्स्ट और सेशन सेकंड का तीन दिन में रिवीजन कर सकते हैं। जैसे इन लाइनों में केवल आपको एक यही लाइन पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। और ध्यान रखना प्यारे साथियों, जो कंटेंट आपको बहुत जल्दी से याद नहीं हो रहा, जो कंटेंट को याद करने में आपको बहुत दिक्कत आ रही है, ध्यान रखना पेपर वहीं से बनेगा, क्योंकि पेपर में जो क्वेश्चन आते हैं वो हमें याद नहीं होते। ये बात आप गांठ बांध लेना अच्छे से, ये बात आप अच्छे से याद कर लेना। इस तरीके से हम ये पढ़ने वाले हैं, ठीक है। रेगुलर आपको आठ घंटे सब्जेक्ट पढ़ना है, छह घंटे फर्स्ट पेपर पढ़ना है। तो इस तरीके से प्यारे साथियों हमारा स्कोर होने वाला है। आरसी में हमें दस के दस क्वेश्चन ठीक करने हैं। आरसी को सोल्व करने का मैं तरीका बता दूंगा। दस के दस क्वेश्चन हमें आरसी के सोल्व करने हैं। सेशन सेकंड से हमें पंद्रह बीस क्वेश्चन ठीक करने हैं, सेशन फर्स्ट से हमें पैंतालीस से पचास क्वेश्चन ठीक करने हैं। और यदि आप इस तरीके से पढ़ोगे तो हंड्रेड परसेंट आप सेशन फर्स्ट में पैंतालीस से पचास क्वेश्चन ठीक कर दोगे, सेशन सेकंड में पंद्रह से बीस क्वेश्चन ठीक कर दोगे, आरसी के दस क्वेश्चन ठीक कर दोगे। इस तरीके से आपके क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे सत्तर से अस्सी के बीच में। और चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपका हंड्रेड परसेंट JRF हो जाएगा। अब हम बात करते हैं प्यारे साथियों कंटेंट के बारे में कि हम कंटेंट किस तरीके का पढ़े, कंटेंट हम कैसा पढ़े, इसके ऊपर बात करते हैं प्यारे साथियों। देखो न्यू बैच शुरू हो चुका है, ये मैं आपको बता चुका। अब इसमें जो मैं कंटेंट देने वाला हूं उस कंटेंट की मैं विशेषता बता देता हूं प्यारे साथियों। सबसे पहली बात है कि जो हमारा कंटेंट है स्मार्ट कंटेंट है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एग्जाम ओरिएंटेड है। स्मार्ट कंटेंट का मतलब है ऐसा कंटेंट जहां से क्वेश्चन बनते हो। भाई एक तो ऐसा कंटेंट जिसको आप पढ़ रहे हो लेकिन वहां से क्वेश्चन बनने का बहुत कम चांस हो, एक ऐसा कंटेंट जहां से क्वेश्चन बनने के बहुत ज्यादा चांस हो। तो हमारा जो कंटेंट है वो स्मार्ट कंटेंट है। आपको कहीं पर भी एक भी ऐसी लाइन देखने को नहीं मिलेगी जिसको पढ़कर आपके दिमाग में ऐसा लगे कि यार ये इन्होंने क्यों लिख दिया। हर एक लाइन आपको बहुत महत्वपूर्ण लिखेगी। यह मैं पूरी गारंटी के साथ, पूरे चैलेंज के साथ कह सकता हूं, यदि मेरे नोट्सों में आपको एक भी लाइन ऐसी मिल जाए कि ये इन्होंने क्यों लिख दी, मैं आपकी फीस पूरी पूरी रिटर्न कर दूंगा, पूरी पूरी फीस रिटर्न कर दूंगा। पांच टीचरों के नोट्सों से मिलाकर, ऑथेंटिक बुकों से मिलाकर, एनसीईआरटी बुकों से मिलाकर तैयार किए हुए नोट्स हैं, बिल्कुल यूनिट वाइज हैं, ठीक है। पेपर लेवल, पेपर पैटर्न का हमारा बहुत स्पेशली तरीके से फोकस रहता है। प्यारे साथियों, पिछला वाला जो पेपर पैटर्न था वो कैसा था? डीपली था, कॉन्सेप्चुअल था, फैक्चुअल था, करंट बेस्ड था। तो अब हमारा जो कंटेंट है इसमें इन चारों चीजों को हमने शामिल किया है। हमारा कंटेंट डीपली भी है, कॉन्सेप्चुअल भी है, फैक्चुअल भी है, कैसा है, करंट बेस्ड भी है। कंप्लीट कंटेंट आपको बिल्कुल एक साथ मिल जाएगा। बैच लेने के बाद में आपको एक भी किताब खरीदने की जरूरत नहीं है। और यदि आप इस कंटेंट को हंड्रेड परसेंट तैयार कर सकते हो तो प्यारे साथियों आप Geography में बिल्कुल आसानी से 80 प्लस क्वेश्चन ठीक कर सकते हो, यदि आप पूरे कंटेंट को तैयार कर लेते हो तो। ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं। हाँ, 40 दिन का समय बचा हुआ है, 40 दिन का थोड़ा कम समय होता है, इसमें हम आसानी से 70 प्लस क्वेश्चन ठीक कर सकते हैं यदि आप इस कंटेंट को पढ़ते हो तो। अब मैं बैच के चार्जेस की बात बता दूं प्यारे साथियों, यदि Geography के दो बैच है, एक क्रैश कोर्स है, एक फुल कोर्स है। यदि आप Geography का फुल कोर्स लेते हो, केवल Geography का फुल कोर्स लेते हो, जिसका टारगेट है 80 प्लस क्वेश्चन ठीक करना, एक साल की इसकी वैलिडिटी रहेगी, जिसमें आपका दो बार क्रैश कोर्स होगा, एक बार फुल टाइम सिलेबस होगा आपका, एक बार फुल कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा बिल्कुल डिटेल से।
प्यारे साथियों, जो डिटेल वाला सिलेबस होगा इसमें आपको तेरह टीचरों के नोट्सों से मिलाकर तैयार किए हुए नोट्सों से आपको पढ़ाया जाएगा। तेरह टीचरों के नोट्सों को मिलाकर नोट्स तैयार किया कर रहा हूं मैं, उन नोट्सों से आपको मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। यदि आप Geography का दिसंबर के लिए फुल बैच लेते हो तो मैं फिलहाल में Geography के तेरह टीचरों के नोट्सों को मिलाकर नोट्स तैयार कर रहा हूं, उनसे पढ़ाऊंगा मैं आपको। तो एक बार तो आपका फुल कोर्स करवा दूंगा, दो आपका दो बार आपका मैं क्रैश कोर्स करवा दूंगा। इसमें आपको regular live class, recorded class, PDF, Sunday to Sunday test, mock test, current affair, practice question, previous year question, सब कुछ मिलेगा। इसके यदि हम चार्ज की बात करें, ओनली Geography का चार्ज है पैंतीस सौ रुपए, जो फिलहाल ऑफर में केवल पच्चीस सौ रुपए। यदि आप आज और कल भी लेते हो तो यह चार्ज है केवल तेईस सौ रुपए। यदि आप Geography का 40 दिन के टारगेट के साथ 80 प्लस क्वेश्चन ठीक करने के टारगेट वाला बैच लेते हो, क्रैश कोर्स लेते हो प्यारे साथियों Geography का, तो इसका चार्ज है इक्कीस सौ रुपए, फिलहाल में अट्ठारह सौ रुपए। अगले दो दिन के लिए ये चार्ज प्यारे साथियों केवल सोलह सौ रुपए। यदि आप फर्स्ट पेपर और Geography दोनों का फुल कोर्स लेते हो, Geography फर्स्ट पेपर दोनों का फुल कोर्स लेते हो तो चार्ज है इक्यावन सौ रुपए, जो फिलहाल में केवल चार हजार रुपए। इसमें भी अगले दो दिन में यदि आप पे करते हो तो केवल अड़तीस सौ रुपए पे कर सकते हो। और यदि आप फर्स्ट पेपर और Geography दोनों का क्रैश कोर्स लेते हो तो चार्ज है पैंतीस सौ रुपए, जो फिलहाल में अट्ठाईस सौ रुपए। और यदि आप अगले दो दिन में लेते हो तो ये पे कर सकते हो आप छब्बीस सौ रुपए। ये मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है जिसके थ्रू आपको बैच मिलने वाले हैं। तो ये पूरा सीन था प्यारे साथियों, पूरी प्लानिंग थी। ये कैसी लगी ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। और यदि आप चाहते हो जून 2023 में JRF क्वालिफाई करना, तो प्लीज आप यदि विश्वास करते हो मेरे ऊपर, मेरे कंटेंट के ऊपर, तो आप जरूर हमारा बैच ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।